हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और मैं हूं Suraj Raj और आज के इस वीडियो में सिर्फ ये देखने वाले हैं हम लोग कि जो आपका पेपर बनने वाला है BSc sorry BA second year वालों के लिए, और ये Political Science का पेपर है, फर्स्ट पेपर आप देख रहे हैं। तो फर्स्ट पेपर में जो यूनिट नंबर फर्स्ट यहाँ बात की जाए तो यूनिट नंबर फर्स्ट में हमें जो देखने को मिलता है वो यूनिट नंबर फर्स्ट में तीन जो वैज्ञानिक हैं उनके रिसर्च के बारे में, उन्होंने क्या किया, ये सब कुछ क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं और यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बाहर नहीं जाएंगे, मैं आपसे वादा करता हूँ। और ये भी बोल रहा हूँ कि जो थ्योरेटिकल्स क्वेश्चन आते हैं, जैसे कह सकते हैं लिखित परीक्षा के लिए, उनकी वीडियोस हम अलग से बना देंगे। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जिसे हम एमसीक्यू क्वेश्चन बोलते हैं, बहुविकल्पीय क्वेश्चन, ठीक। तो कुछ यूनिवर्सिटी बहुविकल्पीय क्वेश्चन कराएगी और यही जैसे कि एम आप बैक पेपर देने वाले हो 2021 का या फिर 2022 में आप पेपर देने वाले हो, तो उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं क्योंकि ये एग्जाम के आपको काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, और बात आप कह रहे हो कि 2021 की जो शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति आई है, उसके बारे में बात की जाए तो फर्स्ट ईयर वालों के लिए ही सेमेस्टर बाई सेमेस्टर होंगे, बाकी थर्ड ईयर और जो आपके सेकेंड ईयर वाले छात्र हैं जो इसमें सेकेंड ईयर में आए हैं और थर्ड ईयर में, उनके सेमेस्टर वाइज नहीं होंगे, केवल फर्स्ट ईयर वालों के सेमेस्टर वाइज हुए हैं। ओके, बाकी किसी का चेंजेस नहीं हुआ है, ठीक। और जब आप फाइनल भी हो जाओगे तब भी आपका ईयर वाइज ही होगा एग्जाम, लेकिन जो फर्स्ट ईयर में आपकी तो 2021 में जिस छात्र ने 2021 में फर्स्ट ईयर में एग्जाम अब एक्चुअली एडमिशन लिया है तो वो इस चीज को सेमेस्टर वाइज एग्जाम देंगे, ठीक है। तो यहाँ बात करने वाले हैं प्लेटो के बारे में, अरस्तु के बारे में और सिसरो के बारे में। ये तीन वैज्ञानिक हैं और इन वैज्ञानिक से ही इस यूनिट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, यदि आपके यूनिट नंबर प्लेटो और अरस्तु और सिसरो के बारे में यदि बोला है यूनिट नंबर में, किसी भी यूनिट फोर भी हो सकती है, थ्री भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, लेकिन मेरे हिसाब से जो है यूनिट फर्स्ट है, कोई इशू नहीं है। ऐसा मत करिए कि फर्स्ट में कुछ आपको मैच करता है तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वैसे यूपी के सारी यूनिवर्सिटी के लिए, बिहार के लिए, छत्तीसगढ़ के लिए और, और आपका उत्तराखंड के लिए सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ देखिए बात करने वाले हैं अरस्तु के बारे में। अब देखिए वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन को देखते हैं तो यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन आता है प्लेटो के बारे में। तो प्लेटो होता क्या है, तो प्लेटो को जान लो थोड़ा सा, इसको जूमिंग कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा यार जो हाइट जो पिक्चर खींचने में थोड़ी प्रॉब्लम हुई है उसको वही नहीं है, लेकिन ये यहाँ देखो आप इसको पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो थ्रू आपको इसका आंसर भी आपको देखने को मिलेगा। देखो यहाँ इस प्रकार से, तो आपका पीडीएफ का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यदि आप देखो पीडीएफ को आप कहते हो कि यार मतलब पेड कोर्स रखा गया, मतलब पेड है, तो कोई इशू नहीं है, लेकिन आप फ्री भी आप उसको पा सकते हो। फ्री का एक ऑप्शन दे रखा है, जैसे कि आप पे, आपको हमारा एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, उस ऐप में आपको B.A के सारे, मतलब कि B.A के सारे जो पेपर होते हैं वो सारे हम अपलोड कर देंगे हाल ही में, लेकिन B.Com का भी बन चुका है, B.A का रहेगा वो बना देंगे, चिंता मत करो। लेकिन अभी आप चल करना चाहते हैं तो यह है पीडीएफ को आप अपने फ़ोन में रखेंगे, हमेशा रख पाएंगे, लेकिन ऐप को आप रख पाएंगे, लेकिन वो ऑनलाइन ऐप है, जब तक कि आपके फ़ोन में नेट नहीं होगा तो वो चलेगा नहीं, ये इशू आ रहा है। तो इसलिए आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों आपका रीजन है, जैसे आप करते हैं आपके ऊपर डिपेंड करता है। ऐप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाके डाउनलोड कर पाएंगे।
ठीक है, All App पे आप सर्च करेंगे तो वहाँ सारे ऐप खुल जाएंगे, B.Sc के लिए, B.A के लिए, B.Com के लिए, सारे। तो आप वहाँ जाके Play Store से डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देखो प्लेटो का जन्म कहाँ हुआ था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा है। तो प्लेटो का जो जन्म हुआ था वो एथेंस में हुआ था, तो यहाँ option number A is right होगा। ठीक, तो इस प्रकार से आपके ऑप्शन भी नीचे रखेंगे, तो मतलब ये नहीं कि आपको आंसर की लास्ट में दी जाए, तो ये बहुत अच्छे आपके लिए रहेगा, कोई इशू नहीं रहने वाला, मतलब कि एक अच्छे तरीके से आप पढ़ पाएंगे। दूसरा क्वेश्चन है प्लेटो का वास्तविक नाम क्या था। तो देखिए प्लेटो का वास्तविक नाम क्या था, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट बनता है। ठीक है, तो आप कहेंगे अरिस्तो, या देखिए ये बोला गया अरिस्तोक्लीज, ऑप्शन नंबर जिसने कहा है सी इज राइट है। ठीक, अब आता है प्लेटो के गुरु कौन थे, ये पूछ लेता है कि प्लेटो के गुरु का क्या नाम था। इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है, यही क्वेश्चन रिपीट होते हैं, क्योंकि देखो यही एक बेसिक दौर है, मतलब कि क्वेश्चन पूछने का तरीका ही यही होता है एग्जामर का। तो उसके बाद में क्या, जैसे कहते हैं सुकरात, याद रखिए प्लेटो के गुरु का क्या नाम था, सुकरात। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अब थोड़ा सा देखिए साफ दिखाई देगा, कोई इशू नहीं है, थोड़ा सा उसके लिए सो सॉरी, पिक्चर जो खींची वो थोड़ी रॉन्ग थी, लेकिन अब यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि प्लेटो के सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक कौन सी थी, मतलब प्लेटो ने ऐसी कौन सी पुस्तक लिखी थी जो सबसे महत्वपूर्ण है। तो देखो आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे ऑप्शन में और चारों ऑप्शन को ध्यान नहीं देंगे, क्योंकि मैं आपको केवल पढ़ा रहा हूं और यही आपको एक तरीका करना है आपको, क्योंकि आपको सिर्फ क्वेश्चन पढ़ना है और ऑप्शन को पढ़ना है, बाकी तीनों विकल्प को नहीं देखना है। मैं भी बोल रहा हूँ ये तरीका है पढ़ने का ऑप्शन वालों को। तो आप कहेंगे सीधे आप क्वेश्चन को पढ़िए और हमारी जो पीडीएफ डाउनलोड करेंगे क्वेश्चन को पढ़िए और सीधे आपको उसका आंसर पढ़िए, बाकी कुछ ऑप्शन को मत देखिए। तो सबसे महत्वपूर्ण की बात की जा रही है तो आप कहेंगे द रिपब्लिक। क्या होगा, द रिपब्लिक जो है वो पुस्तक है, प्लेटो की महत्वपूर्ण पुस्तक है। और यही बात की जाए तो रिपब्लिक है उसके लेखक कौन है, आपसे ये पूछ लेगा अलग से एक बेसिक, तो आप कहेंगे प्लेटो है, क्या दिक्कत है। रिपब्लिक के उपशीर्षक क्या है ये पूछ लेगा, तो आप कहोगे न्याय दिलाना उसका उपशीर्षक एक उद्देश्य है रिपब्लिक पुस्तक का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा प्लेटो की पुस्तक किस पुस्तक का उपशीर्षक न्याय से संबंधित है। आपको क्या चार विकल्प देगा, ये आपको नहीं देगा, आपको चार विकल्प देगा, तो आप कहेंगे रिपब्लिक, रिपब्लिक से, ठीक है, सॉरी रिपब्लिक नहीं रिपब्लिक, ठीक है, तो रिपब्लिक से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जहां न्याय की बात करते हैं रिपब्लिक से याद रखिए। और यहां देखिए द ला, ला तो जानते हैं नियम के बारे में, रचना किसमें है, तो आप कहेंगे किसने दी थी ये रचना, तो आप कहोगे प्लेटो ने दी थी। प्लेटो की अंतिम संरचना का नाम, अंतिम संरचना क्या थी, अंतिम संरचना की बात की जाए जो अंतिम संरचना, ठीक है, प्लेटो की जो अंतिम संरचना थी वो थी द ला, ठीक है, तो कह सकते हैं द लास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्लेटो की कौन सी पुस्तक लिखी है, तो प्लेटो ने कौन सी पुस्तक लिखी है, तो यहाँ देखो चार पुस्तक लिख रखी है। तो देखिए ये तो आपको देखिए ये कुछ नहीं लिखी गई, और द स्टेटमेंट ये पुस्तक प्लेटो द्वारा लिखी गई थी, तो आप ऑप्शन नंबर लगा देंगे बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया राज व्यक्ति की विराट स्वरूप है किसे कहा जाता है, बताइए। राज्य व्यक्ति का विराट स्वरूप है किसने कहा था ये? तो आपको ये प्लेटो ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो ने अपने, देखिए यहाँ प्लेटो प्लेटो के क्वेश्चन मैं दे रहा हूं आपको, ये नहीं है कि आपको इसमें अरस्तु डाल दिया, सिसरो डाल दिया, केवल प्लेटो के बारे में देखेंगे, फिर उसके बाद में अरस्तु के जो क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में देखेंगे, उसके बाद सिसरो से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में देखेंगे। लेकिन हमारा तरीका यही रहेगा क्योंकि हमें लेके आनी है 85% नहीं बाकी 90% प्लस लेके आना है मेरे दोस्त आपको सभी को, ठीक है। और मैं पास होने की गारंटी तो Suraj Raj ले सकता है, आपको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य को कितने आ, कितने वर्गों में विभाजित किया था? तो आप कहेंगे तीन वर्गों में विभाजित किया। देखो ऑप्शन नंबर यहाँ दो तीन इस प्रकार से नहीं देखेंगे, हमें सीधे आंसर देखना है, पढ़ना है और आंसर देखना है, इसलिए मैंने ये ऑप्शन को नहीं हटाया, वरना ऑप्शन को मैं इरेज कर सकता था, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। और पीडीएफ जब आप डाउनलोड कर लोगे तो मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ पाओगे। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तीनों पेपर का एक साथ में पीडीएफ है, कोई इशू नहीं है। दो पेपर होते हैं तो दो पेपर, तीन पेपर होते हैं तो तीन पेपर, सारे डाल रखे हैं। यहाँ क्या प्लेटो अपने आदर्श राज्य के लिए कितनी जनसंख्या आवश्यक मानता है? तो आप कहोगे जो अपने राज्य के लिए मानता है वो 5040 मानता है, ठीक है। आ, तो ये ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी इज राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है मेरा स्थान और उसके कर्तव्य, यही न्याय, प्लेटो के न्याय संबंधित धारणा के संबंध में किसने कहा? तो आप कहोगे ये कहा था कैटलिन ने। किसने कहा था? कैटलिन। ऑप्शन नंबर जिसने भी कहा है ए बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है सद्गुण की ज्ञान, सद्गुण ही ज्ञान है, ये किसने कहा था? कि सद्गुण ही ज्ञान है, ये किसने कहा था? तो आप सभी कहेंगे ये प्लेटो द्वारा कहा गया था, तो ऑप्शन नंबर सभी का ए आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है निम्न गुणों में से कौन प्लेटो द्वारा बत, बताए गए तीन गुणों से संबंधित नहीं है? तो आप कहोगे वो है दोस्ती, जो तीनों गुणों से संबंधित नहीं है जो प्लेटो ने बताया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत में उच्च शिक्षा प्रारंभ है या प्रारंभ होती है, तो आप कहोगे 20 वर्ष से हमारी उच्च शिक्षा प्रारंभ होती है। याद रखिए प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत के अनुसार जो है, ठीक है, तो वो में जो उच्च शिक्षा प्रारंभ होती है वो होती है किसके द्वारा? 20 वर्ष से बाद, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि प्लेटो की जो शिक्षण संस्था का नाम क्या था, जो शिक्षण जो जिससे जो शिक्षा दिया करते थे उस संस्था का क्या नाम था? तो उसे कहा जाता है अकादमी। ऑप्शन नंबर जैसे एकेडमी बोलते हैं ना, एकेडमी, वही अकादमी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। Option number D is right रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ देखिए, यहाँ बोला गया है समाजवाद का सिद्धांत किसने दिया, बताइए। जो समाजवाद का सिद्धांत है वो किसने दिया? ये कह सकते हैं परिवार एवं संपत्ति जो विषय जो समाजवाद था सिद्धांत दिया गया था, जो प्रतिपादन किया था वो किसने किया था? तो आप सभी कहेंगे प्लेटो द्वारा किया गया था, तो option number C is right. Next question यहाँ बोला गया है प्लेटो की जो कह सकते हैं समाजवादी जो व्यवस्था थी वो संबंधित किससे थी? तो सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, जिसे कहते हैं संपत्ति और एवं जो पत्नियों दोनों की जो समाजवाद से संबंधित थी, तो ऑप्शन नंबर संपत्ति और जो पत्नियां थी उनसे संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि परिवार के साम्यवाद का सिद्धांत किसका है? तो जो साम्यवाद का सिद्धांत था परिवार के, वो किसका था? तो आप प्लेटो ने दिया था साम्यवाद का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्नियों के साम्यवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? प्लेटो ने किया था। पत्नियों और संपत्ति के बारे में मैंने ऊपर बता चुका हूँ, इसको याद रखिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछ पूछता है ऐसे। प्लेटो के जो साम्यवाद था किससे रिलेटेड था? तो आप कहोगे केवल अभिभावक वर्ग के लिए था। किसके लिए? केवल अभिभावक, जो अभिभावक वर्ग थे उनके लिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था कि प्लेटो ही दर्शन है और दर्शन ही प्लेटो है, ये किसने कहा? ये किसी ने कहा था कि प्लेटो ही दर्शन है और दर्शन ही क्या है, प्लेटो है, ये किसने कहा था? तो आप सभी का ऑप्शन नंबर सी पे जाना चाहिए था। क्यों? क्योंकि यार ये क्वेश्चन आप जब पढ़ेंगे ऑप्शन सीधे आपका आंसर नीचे लिखा होगा, तो आप चार विकल्प को नहीं पढ़ेंगे, मुझे पता है, आप सिंपली आंसर को पढ़ेंगे। ये मेरा कहने का तात्पर्य है। आप पीडीएफ को जरूर डाउनलोड करिए, मैं यही कहना चाहूंगा कि आपको अच्छे नंबर से पास होना है और पीडीएफ को पढ़ते रहिए, ठीक है, ये सबसे बड़ी बात है। तो आप सभी का इमर्सन के लिए आना चाहिए, option number C is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि सत्य बोलना और दूसरों की ऋण को चुका देना ही न्याय है। मतलब कि सत्य बोलो और दूसरों से यदि आपने कर्जा ले रखा है, ऋण ले रखा है, तो उसको चुका देना ही क्या है, न्याय है। ये किसने कहा? बताओ। तो आपको क्या सिफालस ने कहा था। किसने? सिफालस। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाइए। गांधी जी ने नहीं कहा, अरस्तु ने भी नहीं कहा, पॉलीमार्कर ने भी नहीं कहा, ऑप्शन नंबर किसने? सिफारस ने किया। तो जैसे कहते हैं ना सिफारिश कर दी तो सिफालस कह दो, वही आपकी बात हो जाएगी, <laughs> एक तरीका हो जाएगा ना पढ़ने का। तो यही बात की जाए, न्याय और शक्तिशाली का हित है, मतलब न्याय और शक्तिशाली का हित क्या होता है, ये किसने कहा, ये बड़ी बात है। तो आप सभी का जो ऑप्शन आना चाहिए वो आना चाहिए थ्रेसीमैक्स, मेकल मैकस, ठीक है, तो आना चाहिए थ्रेसीमैकस, ऑप्शन नंबर सी के हो जाएंगे हम लोग। यहाँ देखिए, अब हमने अब तक जो पढ़ा था वो प्लेटो से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़े थे, क्योंकि जो प्लेटो ने जो रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम में वो हमने यहाँ क्लियर किया है, क्योंकि देखो ज्यादा क्वेश्चन आपसे नहीं बनेगा, लगभग हम चार से पाँच, चार सौ से प्लस क्वेश्चन आपको दे रहे हैं, मतलब पाँच सौ के बीच में। तो आप आपसे जो एग्जामर पूछेगा वो सौ क्वेश्चन पूछेगा। आप यदि उसमें से देखिए हमारे 85 मतलब कि पचास परसेंट बन जाते हैं, सॉरी एट्टी फाइव का मतलब है पिचासी परसेंट, यहाँ से बिल्कुल मिलेंगे आपको क्वेश्चन, बाहर नहीं जाने वाला। पढ़ो ध्यान से यार, कुछ नहीं, हमने दो दो बुकों से आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए। हमारा फर्ज यही बनता है कि आपको बेहतर कराया जाए। यहाँ देखो अरस्तु की बात की जाए, अरस्तु से देख लो, यहाँ कह रहा है राजनीति विज्ञान के जनक कौन थे, इससे पूछेगा सबसे पहले राजनीति विज्ञान के जनक कौन थे, आ जाता है। अब Political Science के जनक किसे कहा जाता है, कभी पूछ ले एग्जाम में तो क्या करोगे बताओ, पूछो यार। तो आप सिंपली का आंसर आना चाहिए अरस्तु, Political Science के जनक कौन थे, अरस्तु, आपका आंसर आ जाएगा। और यहाँ कह रहा है अरस्तु नागरिक थे, कहाँ के नागरिक थे, वो भारत के तो थे नहीं भाई, कहाँ के थे बताओ, प्रकार से क्वेश्चन आएगा।
तो स्टिग्रा आपको आना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, स्टिग्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते कि अरस्तु गुरु था, किसका गुरु था अरस्तु? अरस्तु गुरु था, किसका गुरु था? तो आप कहोगे सिकंदर का गुरु था अरस्तु। किसका था बेटा? सिकंदर का गुरु अरस्तु था। कभी आ जाए सिकंदर का गुरु कौन था, तो आप कहेंगे अरस्तु था। अरस्तु की देखिए महानतम रचना कौन सी है, जो कह सकते हैं महत्वपूर्ण रचना या फिर महानतम रचना, उसी को कहेंगे, ठीक है। तो आप कहेंगे पॉलिटिकल्स, जो कहते हैं पॉलिटिकल्स वही, ठीक है। तो ये बहुत सारे, जैसे आ, कह सकते हैं राजनीति, ये सबसे महत्वपूर्ण रचना थी। तो देखिए पॉलिटिकल्स जो है उससे बोला गया है कि पुस्तक के लेखक कौन है, तो आप सभी का आना चाहिए अरस्तु। तो पॉलिटिक्स भी कह सकते हैं या पॉलिटिकल जो आता है, पॉलिटिकल वर्ड से ही पॉलिटिक्स बना है, ठीक है। तो अरस्तु की महत्वपूर्ण रचना पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स कहेंगे, और पॉलिटिक्स के रचना कौन है, वो अरस्तु ने की थी, ठीक है। तो पॉलिटिकल से ही रिलेटेड पॉलिटी, पॉलिटिकल मतलब कि राजनीति से ही पॉलिटिक्स बनी है, तो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स ही हमारा इसका सिस्टम पूरा पुस्तक रहेगा। ये महत्वपूर्ण पुस्तक है अरस्तु की। तो पॉलिटिक्स देखिए बोला गया जो अरस्तु की पॉलिटिक्स जो पुस्तक थी वो कितने भागों में विभाजित थी, तो आप सभी का आंसर आएगा एट, आठ भागों में जो पॉलिटिकल पॉलिटिकल जो साइंस हमारी है वो पॉलिटिकल साइंस पॉलिटिक्स से बनी है, रिलेटेड सारा पॉलिटिकल राजनीति के बारे में Political Science के अंतर्गत रखा गया है जो हम अभी पढ़ रहे हैं। और इसकी जो खोज की थी वो अरस्तु द्वारा की गई थी, तो पॉलिटिक्स वही बात है। तो इसको आठ भागों में डिवाइड किया गया, विभाजन किया गया, यह बोलेंगे। और यहाँ बोला गया है, यहाँ बोला गया है राज व्यक्ति की जो पूर्वगामी या पूर्ववर्ती कह सकते हैं, पूर्वगामी को हम पूर्ववर्ती भी कह सकते हैं, तो है वो किसने कहा था, तो आप अरस्तु ने कहेंगे। ऑप्शन नंबर सभी का सी की ओर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है समय की दृष्टि से परिवार पहले और परंतु प्रकृति की दृष्टि से राज पहले, ये जो विचारक का कथन है वो अरस्तु का है। यदि बात की जाए समय की दृष्टि से बात की जाए तो परिवार आपका पहले आना चाहिए, यदि प्रकृति की दृष्टि से बात की जाए तो पहले हमारा राज्य आना चाहिए। ये अरस्तु का एक कथन था, एक विवेचना थी, एक विचारक एक कथन था, इस प्रकार से कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा कि क्रांति के कारण सदैव असमानता में पाया जाता है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं असमानता सर्वत्र क्रांति की जननी है, ये किसने कहा, तो आप सभी कहेंगे अरस्तु ने द्वारा कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है किसने कहा जो व्यक्ति स्थायी रूप से न्याय के प्रशासन में तथा राजकीय पदों को ग्रहण करने की योग्यता या फिर क्षमता रखता है वही नागरिक है। ये भी अरस्तु द्वारा कहा गया था कि जो व्यक्ति स्थायी रूप से न्याय की प्रशंसा या प्रशांस कह सकते हैं प्रशंसन में तथा प्रशासन में और तथा जो राजकीय पदों की ग्रहण करने की योग्यता और या क्षमता रखता है वही नागरिक होता है, ये अरस्तु द्वारा कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि निम्नलिखित लेखकों में से किसने या फिर आ, किसने सामाजिक समझौतों का सिद्धांत का समर्थक नहीं किया, तो वह कहेंगे अरस्तु द्वारा नहीं किया गया। तो लगभग ये ग्यारह जो क्वेश्चन थे अरस्तु से रिलेटेड, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट थे, तो मैंने यहाँ नोटिस किया है। और ऐसा मत समझिए कि मैंने जो आपको यहाँ दे रहा हूँ ये पीडीएफ में होगा, पीडीएफ में एक्स्ट्रा आपको मिलेगा। देखिए मेरा मकसद ये होता है कि आपको यहाँ पे मोटिवेशन करना, तो आपको जब पीडीएफ डाउनलोड कर लोगे तो वहाँ एक्स्ट्रा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है, एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि इन क्वेश्चनों को देखकर, वीडियो को देखकर आप पास हो जाओगे। वीडियो को देखकर पास हो सकते हो लेकिन परसेंटेज नहीं ला सकते। उसको लाने के लिए आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी पड़ेगी और पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाइए डाउनलोड करिए। उसके बारे में बोला गया है, देखिए यहाँ जो बोला गया है, अब देखिए सिसरो के बारे में पढ़ेंगे। सिसरो विचारक था, किसका विचारक था, तो रोमन विचारधारा का था, तो सभी का ऑप्शन नंबर एक ही होना चाहिए। तो सिसरो से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं उनको हम देखेंगे। तो देखो जितने भी छात्र हैं तो वो सभी लोग पढ़िए। अब देखिए यहाँ बोला गया है दी रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है, तो आप कहेंगे सिसरो है। दी ऑफिस पुस्तक के लेखक कौन है, द सिसरो है। आप पढ़ेंगे सबको। सिसरो के समर्थक कौन था, तो आप कहेंगे मिश्रित शासक क्या था, व्यवस्था का था। तो यही क्वेश्चन है बस, सिसरो से रिलेटेड चार क्वेश्चन है, ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं बनते हैं क्योंकि सबसे ज्यादा प्लेटो और अरस्तु से रिलेटेड बनते हैं क्वेश्चन। तो यहाँ जो अगला जो हम यूनिट नंबर टू की जब बात करेंगे तो मध्यकालीन राजनीतिक चिंतन की बात करेंगे, जो हमारे यूनिट नंबर टू में आएगा बेटा। तो यूनिट नंबर टू को हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे। मेरे हिसाब से आप पीडीएफ को जरूर डाउनलोड करेंगे और आप जब डाउनलोड कर लेंगे तो मैं आपसे वादा जरूर कर सकता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, इतना वादा कर सकता हूं, ये आपको डिपेंड करता है। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूं वीडियो जरूर पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करेंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। Thank you, love you, जय हिंद।